इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Jivika Naturals cold pressed virgin coconut oil बेहतरीन गुणवत्ता वाले नारियल को कोल्ड प्रेस करके तैयार किया जाता है, जो कटाई के बाद पाँच महीने से कम पुराने होते हैं और नैतिक रूप से केरल के प्राकृतिक नारियल के खेतों से प्राप्त होते हैं। इसका उपयोग खाना पकाने में किया जाता है और यह आपकी त्वचा और बालों के लिए भी फायदेमंद है। इसका शरीर के अंदर और बाहर कायाकल्प प्रभाव पड़ता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह वर्जिन नारियल तेल पाँच महीने से अधिक पुराने नर्म नारियल से बनाया जाता है। सेंट्रीफ्यूज निष्कर्षण तकनीक ये सुनिश्चित करती है कि सभी महत्वपूर्ण पोषक तत्व अंदर बंद हैं। दो, वर्जिन नारियल तेल अधिकांश स्वस्थ आहार योजनाओं में फिट बैठता है और 100% कीटों के अनुकूल है। हल्की बूंदाबांदी से लेकर गहरे तलने तक ये किसी भी प्रकार के खाना पकाने के लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। तीन, स्वस्थ मसूड़ों और स्वच्छ दांतों को बनाए रखने के लिए ऑयल पुलिंग के लिए कोल्ड प्रेस्ड वर्जिन नारियल तेल एक उत्कृष्ट विकल्प है। शुद्ध नारियल तेल मौखिक उपयोग और उपभोग के लिए पूरी तरह से सुरक्षित है। चार, वर्जिन नारियल तेल जल्दी पच जाता है और आसानी से टूट जाता है, जिसके परिणामस्वरूप ऊर्जा तेजी से बढ़ती है। ये शरीर में प्रोटीन और अन्य पोषक तत्वों के साथ भी अच्छी तरह से जुड़ता है। पाँच, वर्जिन नारियल तेल में मध्यम श्रृंखला के फैटी एसिड टूटकर कीटोन्स छोड़ते हैं, जो आपको लंबे समय तक तृप्त महसूस कराते हैं और आपकी भूख को कम करने में मदद करते हैं। छह, वर्जिन नारियल तेल को त्वचा की कोशिकाओं को नमी देने और पुनर्जीवित करने की क्षमता के लिए जाना जाता है। ये रूसी को रोकने और उससे निपटने में भी मदद करता है। वर्जिन नारियल तेल का उपयोग एक बेहतरीन मालिश तेल के रूप में भी किया जा सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।